मित्रों नमस्कार, पुना आपका संबादाता संबेलन में अभिनंदन है, अपने बीच भारती जनता पार्टी के माननिय रास्त्रिय महामंत्री स्री विनोद तावरे जी है, निरंतर इस विकास यात्रा के सहयात्री बनने के लिए जननेता बुद्धी जी भी पार्टी के साथ आगे आ रहे हैं, अज़लब गाओं गरीब किसान मजदूर सब पार्टी के साथ एकमत होकर माननिय प्रधान मंत्री जी के नित्रितु में हैं, उसी क्रम में उडिशा के केंद्रा पारा से बीजू जनता दल के सांसत स्री अनुभव महंती जी माननिय राष्ट्रिय महामंत्री जी के समक्ष पार्टी की सदस्ता ग्रहन कर रहे हैं, मेरा विनमर निवेदन है माननिय विनोत तावरे जी से कि स्री अनुभव महंती जी को पार्टी की विधिवत सदस्ता ग्रहन कराएं, माननिय विनोत जी मेरा निवेदन माननिय विनोत तावरे जी से है कि अपने नए साथी का पार्टी में स्वागत भी करें और संबोधीत करें अनुभव जी, संजे जी, जैसे संजे जी ने कहा वैसे लगातार बारतिय जंदा पार्टी में आदर्णिय प्रदान मंत्री मोधी जी के नेतरूत में विकसित भारत को समर्तन देने के लिए कई मान्यवरों का प्रवेश हो रहा है, आज अनुभव मोहनती जी का हो रहा है जो केंद्रपाड़ा से उननीस में सांसत बने, एक राजनेतिक सामाजी करेकरता के नाते उडिया, बंगाली फिल्मों में भी उन्होंने एक प्रक्यात अभी नहीता की भूमी का निवाई है, आज भी वो काम कर रहा है और 2014 में राज्यसभा के बिनिरोद निर्वाचित सबसे कम उमर के सांसत के नाते भी उन्होंने दाईत पो सम्भाला है ऐसे युवा, एक नेता, अभी नेता, आज बारतिय जनता पाड़े में जूड रहा है कल आमने दिल्ली में देखा कि इंडी आलायंस की रैली में बड़े-बड़े नेताओं को दो, डाई, तीन मिनिट होने के बाद तुरंत इशारा जाता था, चिट्टी जाती थी और जैसे तैसे हम सब साथ है, यह दिखाने का एक प्रयास कल की रैली में हुआ, लेकिन कई वीडियो बाद में आपने भी देखे होगे, आमने भी देखे कि यहां किसी नेता ने लेके आया, किस लिए लाया, क्या लाया, कुछ पता ने, ऐसे बोलने वाले भी, भीड में से कुछ सामाने जनता बाद दिख रही थी, और इसलिए एक बड़ा चड़ा कर बहुत एक बलशाली विपक्ष के नात्याम, लड़ाई, लड़ने वाले इस प्रकार का मावल खड़ा करने का प्रयास तो हो रहा है, लेकिन उसमें काम्या भी नहीं मिल रही है, और यही दुख उन सब निताओं के बाशन में बार-बार व्यक्त किया गया, हारेवे मारसिक्ता से सब विपश्काल इकटा हुए हमने देखे, और उसी समय दुसरी तरफ, इस भारत को विकसीत देखने के लिए उत्सुक, अनुवो जी जैसे कई लोग आदनिय मोधी जी के नेतिवतों में जूड रहे हैं, तो मैं उनका स्वागत करता हूँ और अनुवो जी से अनुद भी करता हूँ, कि वो अपना मनोगत व्यक्त करें। मैं सौभागे शाली रहा हूँ, कि जिन नेता के साथ मुझे काम करने का अवसर ग्यारा साल के लिए मिला, उनके नेतृते में मुझे भारत के राजे सभा के सर्वकनिस सांसद होने का मुझे मिला था, और मैंने पूरी महनत से और कोशिश की थी, कि एक काम चीज भी कहा जा पर उस चीज से मुझे बहुत चिड होती थी, इसलिए मैंने बहुत महनत करके पहले सेशन से लेकर हमेशा मैंने हर चीज में पार्टिसिपेट करने का पूरी कोशिश किया था और देश के देश के विकास के लिए हमने जभी भी मोदी जी के नितृत में भारते जनता पाट यह लोकसभा के केंद्रपड़ा कॉंस्वेंसे से लडने का मौका मिला और तब भी यह जो पिछले पांच साल मेरे लिए रहे यह एक सीखने का एक बहुत बड़ा दौर था मेरे लिए कई चीजों का सामना के कई एतिहासिक बिलों को पास होते विए देखा जैसे बिल जो जैसे धारा 370 का हटना हुआ तीन तलाक की बात कर ले या जो आजादी से पहले के जो बने नियम थे जो रूल्स आई पी सी उसके उठने का और बी एनेस वगेरा आने का यह हमारे स्वधेसी कानून लागू हुए तो ऐसे एतिहासिक चीजों को देखकर मुझे बहुत गर्ब महसूस हुआ और एक युवा होने के इनाते मैं चाहूंगा कि देश के हर एक युवा को इस जोश में इस उमीद से इस परिवार में शामिल होना चाहिए ताकि हम देश को बहुत आगे और लेके चले और देश क के लिए अच्छा काम करें युवा जब चाहे और ऐसे जब एक्सपिरियंस गुरुजन हमारे हैं उनके उपदेश से उनके निर्देश से हम अच्छा काम अगर करने की कोशिश करें कम से कम तो देश में बहुत बदलाब आएगा और आगे चलके मुझे यकीन है आने वाले पांच दस सालों में भारत पूरे दुनिया का सर्वश्रेष्ठ देश माना जाएगा तो मैं माने मोधी जी के नित्रत में भारतिय जनता पाटी में शामिल होने की खुशी से मैं आप सबको मेरा आभारवक्त करना चाहूंगा प्रणाम देना चाहूंगा भगवान करें कि आगे चलके हम सब अच्छा काम करें और देश के लिए काम करें देश से बड़ा या मात्रभूमी से बड़ा कुछ भी नहीं हो सकता मैं आज के दिन के लिए मैं अपने माता पिता को मेरे परिवार को मेरा चोटा भाई भी यहां पर मौजूदे मेरे साथ मेरे पुरे शेरा बाध करें और खोड़ा को मात्व से ओ़िए बैर्दा भाई मेरे क्वार और यहां पेस्ट है करें अच्छी हमारा टकेशवर बढ़ा घंएुपार चीज अच्छी और ईंटिन करें नियूए प्रापते हम